तो I know कि तुम भी adipurush के टीजर को देखकर बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंट हो मेरी तरह, जिसके अगर कुछ रीजंस की बात की जाए, यानी कि हाँ टीजर से ही दिख रही कुछ डिटेल्स की जो गलती शायद से मेकर्स को नजर नहीं आ रही और उनके ही ओवर कॉन्फिडेंस से ये टीजर हमारे सामने निकल कर आ गया है, जिनमें से इस फिल्म को लेकर फिलहाल तो दो चीजें की जा सकती है, जिनमें से एक है फिल्म को डिले करना, ताकि फिल्म के रिलीज से पहले जो कुछ भी प्रॉब्लम इस फिल्म के एनिमेशन यानी कि वीएफएक्स में है उन्हें ठीक कर कर प्रेजेंट कर दिया जाए, और अगर नहीं हो रहा वो भी इसी टाइम पीरियड में तो फिर डिले का ऑप्शन मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगा। जिसमें हाँ मुझे ये भी बात पता है कि मेकर्स इन दोनों ही डिसीजन को एक्सेप्ट ना करते हुए शायद से फिल्म को उसी ऑफिशियल रिलीज डेट पर रिलीज करेगी, क्योंकि 500 करोड़ ऑलरेडी खर्च कर दिए गए हैं, जिसमें से रूमर है 250 करोड़ फिल्म की कास्टिंग को पे की गई है, तो 250 करोड़ डाले गए हैं इसके वीएफएक्स में, आई मीन बेकार से वीएफएक्स में, जिसे मोशन कैप्चर टेक्नोलॉजी भी कहा जाता है। और इसी टेक्नोलॉजी पर हमने अवतार और बेवुल्फ जैसी फिल्म देखी है जो अपनी उस दुनिया में लोगों को घुसाने में पूरी तरीके से कामयाब हुए थे। और अगर यहाँ पर ओम राउत का विजन वैसी ही किसी दुनिया को अडेप्ट कर कर लोगों के सामने प्रेजेंट करने का था, तो उन्हें यहाँ पर लाइव एक्शन और इस एनिमेशन को मिलाकर लोगों को बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं करना चाहिए था। यानी एक तरफ ऑप्शन था अवतार जैसी फिल्म को बनाकर लोगों के सामने प्रेजेंट करना, वो भी कम से कम बजट में, या फिर दूसरा ऑप्शन बेवुल्फ जैसे फिल्म का था जिसपे ना चलते हुए जो डिसीजन हमारे सामने टीजर के तौर पर निकल कर आया है वो डेफिनेटली डिसअपॉइंट ही करता है। इसके अलावा ऐसी ही टेक्नोलॉजी पर I think Rajinikanth की भी कोई फिल्म बनी थी जिसका नाम शायद से कोची ध्यान था, और वो कचरा देखने में कितना ज्यादा बेकार लग रहा था ये बात मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं। तो फिर उसी टेक्नोलॉजी पर चलते हुए ओम राउत कितने ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, अब उसका पता भी हमें इस फिल्म को देखकर बिल्कुल ही साफ तौर पर चल जाएगा, जिसमें नो डाउट हो सकता है कि फिल्म की प्रेजेंटेशन यानी कि स्टोरी काफी ज्यादा अच्छी होगी, जो कि है भी, बट अनफॉर्चुनेटली उसकी प्रेजेंटेशन इस टीजर से ही बहुत ज्यादा बुरी लगती है, खास करके इसका ट्रीटमेंट, जिसमें पहले तो जो बड़ी बड़ी बातें कैरेक्टर्स की प्रेजेंटेशन से लेकर जो नामों में की गई थी, जैसे कि जानकी, राघवना, लंकेश्वर जैसे नाम, जिसे सुनते के साथ में ही हम ये चीज डिसाइड कर लेते हैं कि ओम राउत सच में कुछ अलग प्रेजेंट करना चाहते हैं। और फिर उसके बाद जो टीजर निकल कर आता है उसमें कहीं ना कहीं प्रेजेंटेशन प्रभास की थोड़ी बहुत ठीक भी लगती है, लेकिन फिर वहां पर वीएफएक्स की मार या फिर कह लो थ्री डी एनिमेशन का जो मॉडल है जिससे उनके सिक्स पैक ऐप से लेकर पूरी बॉडी बनाकर हमारे सामने प्रेजेंट की गई है, वो बहुत बुरी लगती है। और इन सब में चार चांद लगाने का काम जो इसमें क्रिएचर्स डालकर किया गया है, वो भी थ्री डी एनिमेशन कैरेक्टर वो भी पूरी तरीके से फेक लगते हैं, जो हमें इस दुनिया में बिल्कुल भी अटैच नहीं करवा पाते। और फिर उसके बाद आता है सैफ अली खान का लुक, जिसे मॉडर्न जमाने का रावण बनाकर हमारे सामने प्रेजेंट कर दिया गया, जबकि अगर देखा जाए तो इन लुक्स में और भी काफी ज्यादा अपग्रेड कर कर या फिर सिंपल ही कहूँ सिंपल ही प्रेजेंट कर देते तो भी देखने में काफी ज्यादा इंप्रेसिव लगता। यानी जहाँ पर इसके कॉस्ट्यूम डिजाइन के पैसे थोड़े बहुत बच जाते, उसी को वीएफएक्स में डालकर थोड़ी बहुत और इम्प्रूवमेंट की जा सकती थी। और अगर इसमें भी एग्जाम्पल चाहिए तो आरआरआर फिल्म में हमने रामचरण तेजा के राम की प्रेजेंटेशन को देखी है, जिससे थोड़ा हटकर ही सही प्रेजेंटेशन वैसी कहीं ना कहीं की जा सकती थी। लेकिन वो कहते हैं ना, मेकर्स का खुद का कॉन्फिडेंट कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट को ले डूबता है। बाकी I hope कि ऐसा कुछ इस फिल्म के साथ ना हो, जो अगर हो गया तो फिर वो कहते हैं ना, भगवान भला करे इस फिल्म का, क्योंकि अभी के लिए तो टीजर के तौर पर फिलहाल तो डिसअपॉइंटमेंट ही हाथ लगी है, जिस बारे में अब आप अपनी राय मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। क्योंकि अब वक्त है इस छोटी सी वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.